नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ आर्थी बदहाल अर्थ्विवस्था और महंगाई की मार से परेशान पाकिस्तान के लोग इन दिनों दाने दाने को तरस रही हैं टमाटर के लिए तौबा-तौबा मचाने वाले पाकिस्तानियों पर अब प्याज के दाम कहर बनकर तूट रहे हैं हालत ये हो गई है कि बेचारे पाकिस्तानी बिर्यानी, चिकन, मटन और नली निहारी में प्याज डालने तक को तरस गए हैं उनकी थाली से एक-एक कर खाने का समान गायब हो रहा है ऐसे में बेचारे प्याज के आंसु बहाने को मजबूर हो गए हैं टमाटर तो उनके नसीब में पहले से ही नहीं था अब तो प्याज की कीमते भी सातवे आस्मान पर पहुँच गई हैं प्याज के दाम ने पाकिस्तानियों का दम निकाल दिया है पाकिस्तानी मीडिया के मताबिक इमरान सरकार की गलतियों की वजह से प्याज के दाम 100 रुपे प्रतिकिलों तक पहुँच गए हैं पाकिस्तानी मीडिया इसके लिए सबंदित विभाग और व्यापार मंत्राले की गलत नीतियों को एक बड़ी वजह बता रहा है प्यास की कीमतों को लेकर छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक बारिश की वजह से बलुचिस्तान और सिंध इलाके में प्यास की फसल को काफी नुकसान हुआ है लेकिन बावजूत इसके सरकार ने इस नुकसान को नजन्दास करते हुए प्यास का निर्यात जारी रखा एक तरफ पहले से ही पाकिस्तान में प्यास की कमी है तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान सरकार अपने ही लोगों की मांग को पूरा नहीं कर पा रही है रिपोर्ट में लिखा गया है कि पाकिस्तान सरकार अपने देश के प्यास का निर्यात कर रही है जबकि पाकिस्तानी बाजारों में अफगानिस्तान और इरान से आयात किया गया प्यास बेचा जा रहा है जिसकी वजह से इसके दाम बढ़ गए है वहीं प्यास व्यापारियों का कहना है कि देश में प्यास की कमी इसीलिय हो रही है क्योंकि देशी प्यास का निर्यात अब भी जारी है लेकिन बाहर से जो प्यास आता है उसे बंद कर दिया गया है इसका असर ये हुआ कि जो प्यास पहले से ही महंगा चल रहा था अब उसके दाम 20 रुपए प्रती किलो तक और बढ़ गए हैं आपको पता दे कि पाकिस्तान में सिर्फ प्यास को लेकर ही हाहा कार नहीं मचा है इन दिनों वहां लगभग हर सबजी के दाम आसमान सू रहे हैं चिकन मटन के कीमत का तो हाल ही मत पूछो पाकिस्तान के बाजारों में बैंगन असी रुपे किलो, भिंडी एकसो असी रुपे किलो, गोभी एकसो असी रुपे किलो, करेला सौ रुपे किलो, लौकी एकसो चालिस रुपे किलो, तिंडा एकसो चालिस रुपे किलो, आलू असी रुपे किलो, टमाटर सौ रुपे कि किलों तक पहुंच गई है